तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी के बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें कि हेडक्वार्टर नॉर्दर्न कमांड से जो वैकेंसी जारी की गई थी उसका जो नोटिफिकेशन है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो में आप लोग बताऊंगा कैसे आप इसका ऑफलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, फॉर्म फिलअप करने के बाद कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, कैसे आपको सेंड करना होगा, सभी जानकारियाँ मैं आप लोग को इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा और अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे नोटिफिकेशन की जानकारी ले लेते हैं। जो यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया थी इसमें हेडक्वार्टर नॉर्दर्न कमांड से वैकेंसी जारी की गई थी और नोटिफिकेशन की जानकारी के लिए मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है। उस वीडियो का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई थी इसमें फायरमैन के लिए और इसके बाद यहाँ पे लेबरर के पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी की गई थी और इसके बाद नीचे यहाँ पे डिटेल बताया गया है। तो नोटिफिकेशन की जानकारी के लिए मैंने वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो आपको फॉर्म फिलअप करने के लिए सबसे पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म की आवश्यकता होगी। तो एप्लीकेशन फॉर्म का जो पीडीएफ है आप लोगों को टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, वहां से आप एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट आउट कर लेंगे, जो कि कुछ ऐसा आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा। और इसमें जो आपको यहाँ फॉर्म फिलअप करना होगा ब्लू बाल पेन से ही आपको यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करना होगा, जिसमें कि सबसे पहले आपको यहाँ पे ऊपर दिया गया इसमें application for the post आप, तो यहाँ पे जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं फायरमैन, लेबरर, आपको यहाँ पे पोस्ट नेम देना होगा। और इसके बाद नीचे भी आपको यहाँ पे दिया गया इसमें पोस्ट अप्लाइड फॉर आपको यहाँ पे देने के लिए, तो यहाँ पे आपको पोस्ट नेम देना होगा। पोस्ट नेम देने के बाद इसके बाद नीचे आपको दिया गया इसमें फुल नेम आपको देने के लिए जो आपका नेम होगा अपना फुल नेम लिखेंगे। इसके बाद आपको नीचे फादर नेम देना होगा और जो भी आपको डिटेल यहाँ पे फिलअप करना होगा सभी आपको कैपिटल लेटर में ही आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा। और इसके बाद नीचे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ देना होगा, जो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा जो कि आप मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट के अनुसार अपना डेट ऑफ बर्थ अपना फिलअप करेंगे। और यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ चिपकाना होगा, जो आपका फोटो होगा उसे आप यहाँ पे चिपकाएंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको एप्लीकेशन फॉर्म के लास्ट डेट से, यानी जो लास्ट डेट है फॉर्म फिलअप करने के लिए 28 सितंबर 2021, आपको यहाँ पे उससे अपना एज कैलकुलेट करना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको ईयर, मंथ और डे में आपको अपना एज देना होगा। और इसके बाद आपको यहाँ पे दिया गया इसमें आइडेंटिफिकेशन मार्क, तो इसमें कुछ लोग यहाँ पे कंफ्यूज कर पाते कर जाते हैं। यहाँ पे आइडेंटिफिकेशन मार्क में यहाँ पे क्या फिल फिलअप करें, यहाँ पे तो आपके बॉडी पे तिल का निशान होगा या कटा का निशान होगा, उसका आपको यहाँ पे डिटेल आपको यहाँ पे देना होगा, जो कि यहाँ पे एक आपको फिलअप करना होगा। आपके बॉडी पे कहीं पे भी होगा आपको यहाँ पे देना होगा। जैसे कि यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है एक कट मार्क ऑन फोरहेड, यानी यहाँ पे मैंने दिया हुआ है कि माथे पे कटा हुआ का निशान है, तो ऐसे ही आपके बॉडी जहाँ भी आपका निशान होगा आपको यहाँ पे देना होगा।
तो आइडेंटिफिकेशन मार्क देने के बाद इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया इसमें कोरस्पॉन्डेंट एड्रेस आपको यहाँ पे देने के लिए, जिसमें कि सबसे पहले आपको दिया इसमें हाउस नंबर, स्ट्रीट या विलेज आपको देने के लिए, तो यहाँ पे आप इनमें से किसी एक को आपको यहाँ फिलअप करना होगा। इसके बाद नेक्स्ट आपको दिया इसमें पोस्ट ऑफिस नेम, उसे आप फिलअप करेंगे। इसके बाद आपको अपना तहसील देना होगा। इसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट नेम, स्टेट का नेम और इसके बाद जो आपका पिन कोड होगा उसे आपको यहाँ पे देना होगा, जो कि यहाँ पे आपका अस्थायी पत्राचार का पता था। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया इसमें परमानेंट यानी जो आपका अस्थायी पता है उसे आपको यहाँ पे देना होगा। सेम ही आपको यहाँ फिलअप करना होगा। सबसे पहले आप विलेज, इसके बाद आपको पोस्ट ऑफिस नेम, इसके बाद आपको तहसील का name, district name, state name और इसके बाद जो आपका पिन कोड होगा उसे आपको यहाँ पे फिलअप कर लेना होगा। अगर आपका अस्थायी और अस्थायी दोनों पता सेम होगा तो सेम आप फिलअप कर सकते हैं, अलग अलग होगा तो यहाँ पे आप अलग अलग भी फिलअप कर सकते हैं। और इसके बाद नीचे आपको दिया कि इसमें ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे देने के लिए दिया गया है, जिसमें कि यहाँ पे दिया गया अगर आपका यहाँ पे रिजल्ट या एडमिट कार्ड भेजा जाएगा सेंटर से तो आपको यहाँ पे ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर पे आपको जानकारी दी जाएगी। तो यहाँ पे आपको एक्टिव और वैलिड में यहाँ पे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपको यहाँ पे देना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया कि इसमें कास्ट आपको देने के लिए जो आपका कास्ट होगा यानी जो आपकी कैटेगरी होगी आपको यहाँ पे कैटेगरी अपना देना होगा। अगर आप यहाँ पे S C, S T, O B C या ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट होंगे तो जो आपका कास्ट सर्टिफिकेट होगा उसे आपको यहाँ पे लगाना होगा। और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया इसमें कैटेगरी फॉर विच अप्लाइड यानी किस कैटेगरी में फॉर्म फिलअप कर रहे हैं यहाँ पे आपको कैटेगरी अपना इसमें देना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन यानी आपको यहाँ पे अपना क्वालिफिकेशन देना होगा। तो यहाँ पे जो क्वालिफिकेशन दिया है कम से कम आप इसमें मैट्रिकुलेशन दसवीं पास होंगे तो फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि यहाँ पे केवल आप ही दसवीं लगाएं। अगर आप यहाँ पे बारहवीं पास हैं तो आपको यहाँ पे बारहवीं पास नहीं लगाना है, केवल आपको यहाँ पे दसवीं पास लगाना है। और जो भी यहाँ पे क्वालिफिकेशन लगाएंगे उसका यहाँ पे दिया इसमें सेल्फ अटेस्टेड आपको यहाँ पे मार्कशीट और सर्टिफिकेट आपको लगाना होगा। और इसके बाद यहाँ पे एक्सपीरियंस का डिटेल दिया गया है, जो कि यहाँ पे बताया गया अगर आप यहाँ पे फायरमैन के लिए अप्लाई करेंगे तो किस टाइप का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। और इसके बाद यहाँ पे दिया गया अगर आप यहाँ पे लेबरर के लिए अप्लाई करेंगे तो किस टाइप का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, यहाँ पे आपको चेक कर लेना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया इसमें डोमिसाइल सर्टिफिकेट के लिए, जो कि यहाँ पे केवल बताया गया जो आपका निवास प्रमाण पत्र होगा उसे आपको सेल्फ अटेस्टेड एप्लीकेशन फॉर्म के साथ लगाना होगा। और आगे मैं आप लोगों को वीडियो में बताऊंगा भी कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट इसमें लगाना होगा, जो कि मैंने अलग से डॉक्यूमेंट का लिस्ट बनाया हुआ है। आगे उसी से मैं आप लोग बताऊंगा कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म के साथ लगाना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको अपना लेफ्ट हैंड का जो थंब होगा उसका आपको यहाँ पे इंप्रेशन देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको डेट लिखना होगा जिस भी डेट में आप फॉर्म को फिलअप करते हैं। और इसके बाद ऊपर आपको यहाँ पे सिग्नेचर करना होगा।
और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया इसमें फॉर ऑफिस रिकॉर्ड ओनली, तो यहाँ पे आपको कोई भी डिटेल इसमें फिलअप नहीं करना होगा। ये ऑफिस यूज के लिए दिया गया है। जब आपका फॉर्म ऑफिस में जाएगा वहाँ पे इसे फिलअप किया जाएगा, आपको यहाँ पे फिलअप नहीं करना होगा। और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे एक एडमिट कार्ड का भी फॉर्म दिया गया है, इसे भी आपको यहाँ पे फिलअप करना होगा, जो कि सबसे पहले आपको पोस्ट नेम देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको नेम देना होगा। नेम देने के बाद इसके बाद आपको यहाँ पे अपना date of birth, date of birth देने के बाद यहाँ पे आपको फादर नेम, इसके बाद आपको अपना कैटेगरी यहाँ पे देना होगा, जो आपकी कैटेगरी होगी कैटेगरी अपना देंगे। और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे दिया गया इसमें कोरस्पॉन्डेंट एड्रेस आपको फिलअप करने के लिए जो एप्लीकेशन फॉर्म में कोरस्पॉन्डेंट एड्रेस फिलअप किए हैं, यानी जो आपका अस्थायी पता था उसे आपको यहाँ पे फिलअप कर लेना होगा। सेम ही आपको यहाँ फिलअप करना होगा। और इसके बाद नीचे आपको अपना ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देना होगा। और इसके बाद जो आपका आइडेंटिफिकेशन मार्क होगा, जो कि आप एप्लीकेशन फॉर्म में फिलअप कर चुके हैं, वहीं आपको सेम यहाँ पे फिलअप कर लेना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे आपको सिग्नेचर करना होगा। और यहाँ पे आपको दिया इसमें लेफ्ट हैंड का थंब इंप्रेशन यहाँ पे आपको देना होगा। और यहाँ पे आप अपना एक फोटोग्राफ चिपका लेंगे, एक आपको एप्लीकेशन फॉर्म में चिपकाना होगा और एक आपको यहाँ पे एडमिट कार्ड पे यहाँ पे चिपकाना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे ऑफिस रिकॉर्ड के लिए दिया गया है, इसमें आपको यहाँ पे फिलअप नहीं करना होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो फिजिकल, प्रैक्टिकल या रिटन टेस्ट होगा सभी यहाँ पे पठानकोट पंजाब में आपका यहाँ पे कराया जाएगा। और इसी में यहाँ पे नीचे देख सकते हैं एड्रेस दिया गया है, इसी एड्रेस पे आपको यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करके सेंड करना होगा। तो यहाँ पे हमारा जो फॉर्म है फिलअप हो गया है और जो आपको यहाँ पे फॉर्म मिलने वाला है टोटल यहाँ पे दो पेजों में यहाँ पे आपको फॉर्म मिलेगा और इसे आपको यहाँ पे फिलअप कर लेना होगा। और इसके बाद बात करते हैं कौन कौन से आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट लगाना होगा। तो यहाँ पे मैंने डॉक्यूमेंट लगाने के लिए डॉक्यूमेंट का यहाँ पे लिस्ट बनाया हुआ है, इन्हीं में से आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट लगाना होगा, जिसके लिए आप अप्लीकेबल होंगे वहीं आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपको लगाना होगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे बर्थ सर्टिफिकेट लगाना होगा, यानी जो आपका जन्म प्रमाण पत्र होगा उसे आप यहाँ पे लगाएंगे। अगर आपका जन्म प्रमाण पत्र बना होगा तो उसे आप लगा सकते हैं, नहीं बना होगा तो उसके स्थान पे आप जो आपका टेंथ का सर्टिफिकेट होगा जिसपे कि आपका डेट ऑफ बर्थ दिया होना चाहिए वही आपको यहाँ पे लगाना होगा। इसके बाद आपको अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन का जो मार्कशीट और सर्टिफिकेट होगा उसे आप लगाएंगे, जो आप एप्लीकेशन फॉर्म में दिखाए होंगे मैट्रिकुलेशन, इंटरमीडिएट, उसका आपको यहाँ पे मार्कशीट और सर्टिफिकेट लगाना होगा। इसके बाद आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट देना होगा। अगर आप यहाँ पे एस सी, एस टी या ओ बी सी कैंडिडेट होंगे तो आपको यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट देना होगा। अगर आप यहाँ पे ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट होंगे तो आपको अपना इनकम सर्टिफिकेट अपना देना होगा। इसके बाद आपको अपना डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी आपको निवास प्रमाण पत्र देना होगा। इसके बाद आपको आधार का फोटो कॉपी देना होगा।
इसके बाद आपको यहाँ पे दिया गया अगर आपके पास एक्सपीरियंस होगा फायरमैन में, लेबरर में, तो आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट देना होगा। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं यानी फिजिकल हैंडीकेप कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पे अपना जो फिजिकल हैंडीकेप का सर्टिफिकेट है उसे आपको यहाँ पे लगाना होगा। और इसके बाद लास्ट में यहाँ पे डिस्चार्ज सर्टिफिकेट दिया गया है, यानी यहाँ पे दिया गया जो ई एस एम कैंडिडेट हैं, भूतपूर्व सैनिक हैं और फॉर्म फिलअप कर रहे हैं तो उनका यहाँ पे जो डिस्चार्ज सर्टिफिकेट होगा उसे आपको यहाँ पे लगाना होगा। तो जिसके लिए भी आप यहाँ पे अप्लीकेबल होंगे वहीं आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे लगाना होगा। और इसके बाद नीचे जो भी आप यहाँ पे डॉक्यूमेंट लगाएंगे सभी आपको सेल्फ अटेस्टेड आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट लगाना होगा। और जो यहाँ पे आपको सेंड करना होगा फॉर्म को, आप यहाँ पे स्पीड पोस्ट या तो आप रजिस्टर्ड पोस्ट कर सकते हैं। और इसमें जो लास्ट डेट है फॉर्म को फिलअप करके सेंड करने के लिए 18 सितंबर 2021 तक आप यहाँ पे फॉर्म को फिलअप करके सेंड कर सकते हैं। और यहाँ पे जो मैंने डॉक्यूमेंट लिस्ट बनाया हुआ है इसका जो पीडीएफ है आप लोगों को टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं कौन-कौन से आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपको लगाना होगा। और इसके बाद बात करते हैं आपको यहाँ पे इन्वलप को कैसे फिलअप करना होगा। तो सबसे पहले जो आपको यहाँ पे इन्वलप लेना होगा, आप यहाँ पे दो इन्वलप लेंगे, एक आपको बड़ा साइज़ में लेना होगा और एक आपको यहाँ पे छोटा साइज़ में आपको यहाँ पे इन्वलप लेना होगा। जो आपका बड़ा साइज़ का इन्वलप होगा उसके ऊपर ये डिटेल आपको यहाँ पे लिखना होगा। तो सबसे पहले आपको देना होगा application for the post आप, इसके बाद आपको यहाँ पे पोस्ट नेम देना होगा, कॉमा देना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पे पोस्ट आपको लिखना होगा, फायरमैन, लेबरर जिस पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं पोस्ट नेम देना होगा। और इसके बाद आपको कोमा दे करके आपको अपना नेम देना होगा। इसके बाद आपको फिर से कोमा देना होगा। इसके बाद आपको फादर नेम और इसके बाद आपको फिर से कोमा देना होगा और इसके बाद आपको मदर नेम लिखना होगा। ये सभी आपको यहाँ पे लिखना होगा, नहीं लिखेंगे तो आपका जो फॉर्म है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे सेंटर का एड्रेस लिखना होगा। सेंटर का एड्रेस लिखने से पहले आपको ऊपर टू लिखना होगा और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे एड्रेस अपना फुल लिखना होगा, यानी आपको यहाँ पे सेंटर का फुल एड्रेस आपको लिखना होगा, जो कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म के जो लास्ट पेज है उसमें आपको मिल जाएगा। और इसके बाद आपको यहाँ पे फॉर्म लिखना होगा और जो आपका कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस होगा यहाँ पे आपको इसमें लिखना होगा। तो ऐसे आपको यहाँ पे जो बड़ा वाला इन्वलप होगा उस पर आपको यहाँ पे एड्रेस को लिखना होगा और बड़े वाले इन्वलप में ही आपको सभी डॉक्यूमेंट लगा करके सेंड करना होगा। और एक जो आप छोटा इन्वलप लिए होंगे उस पर आपको केवल अपना एड्रेस देना होगा, ऊपर आपको यहाँ पे टू लिखना होगा और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे जो आपका कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस होगा उसे आपको यहाँ पे देना होगा और इस पर आपको कम से कम पैंतालीस रुपये का पोस्टल स्टम्प आपको लगाना होगा, यानी आपको यहाँ पे डाक टिकट लगाना होगा पैंतालीस रुपये का। और इसके बाद सभी डॉक्यूमेंट लगा करके बड़े इन्वलप में आपको यहाँ पे डाल करके सेंड करना होगा।
और इसमें जो लास्ट डेट सेंड करने के लिए 18 सितंबर 2021 तक आप यहाँ पे सेंड कर सकते हैं। अदर कोई जानकारी चाहिए तो आप नीचे comment से comment कर सकते हैं, वहाँ मैं आपको जानकारी दे दूँगा। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर दीजिए। और भी फ्रेंड्स होंगे जो यहाँ पे हेडक्वार्टर नॉर्दर्न कमांड में फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो फिलअप कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।